नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है समीर और Sameers ReviewRoom में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम करने वाले रिव्यू intel के latest NUC element mini PC को कोड नेम Elk Bay, जिसमें दोस्तों आपको intel का latest core i7 eleven generation processor मिलता है, eleven eighty five G seven RAM इसमें आपको सिक्सटीन जी बी बिल्ट इन मिलती है, फाइव हंड्रेड जी बी की एस एस डी लगी हुई है। आई पोर्ट्स दोस्तों इसमें काफ़ी सारे दिए गए हैं जिसकी मदद से आप अपने सारे प्रोफेशनल रिक्वायरमेंट फुलफिल कर सकते हो। और भी काफ़ी सारे फीचर्स इस प्रोडक्ट में हमें मिलते हैं। तो आज इसे मैं डिटेल्ड में रिव्यू करके आपको बताने वाला हूँ। अलग अलग सेक्शंस में ये वीडियो डिवाइडेड है, लाइक Benchmarks आपको बताऊंगा, प्रोडक्टिविटी टेस्ट इसका होने वाला है प्रोफेशनल लेवल का, गेमिंग भी करूंगा, वेब ब्राउजिंग जो होती है किस तरीके से वेब स्ट्रीमिंग कर सकता है, सभी कुछ आपको डिटेल प्रूफ के साथ बताने वाला हूँ। एंड में हम देखेंगे whether it is worth purchasing और नॉट। इस प्रोडक्ट रिलेटेड जो भी सारे लिंक्स है डिस्क्रिप्शन में मैंने मेंशन की है, you can directly check it from there. तो चलिए गाइस, बिना टाइम वेस्ट किए let's get started with today's video. Start करेंगे दोस्तों with very first point, that is the product specification. तो इसमें जो आपको हार्डवेयर मिलता है स्टार्टिंग विद द सीपीयू, वो intel का लेटेस्ट कोर आई सेवन है, eleven eighty five G seven, base frequency three gigahertz की है and it can be turbo boosted up to four point eight gigahertz. तो आपके ऑलमोस्ट सारे प्रोफेशनल वर्क एक्टिविटीज ये फुलफिल करने वाला है। रैम इसमें सिक्सटीन जी बी बिल्ट इन दी गई है, स्टोरेज फाइव हंड्रेड जी बी की एस एस डी इसमें लगाई हुई है। एस एस डी की दोस्तों स्पीड की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हो इसमें से आपको और फाइव हंड्रेड एम बी पी एस की स्पीड्स मिलने वाली है। ऑब्वियसली आप इसे रिप्लेस कर सकते हो with the higher performance S S D, so आपको जी बी पी एस में भी स्पीड मिल सकते हैं, which comes to the point कि इसमें आपको एक्सपेंशन का भी ऑप्शन दिया जाता है। ग्राफिक्स इसमें आपको intel का एक्सी आयरिस मिलता है, इतनी वी रैम आपको इसमें मिल जाती है। ब्लूटूथ और वाईफाई दोनों भी लेटेस्ट लगे हुए हैं, वाईफाई सिक्स वर्जन इसमें दिया गया है। सो अगर आपके पास इंटरनेट कनेक्टिविटी हाई स्पीड है तो इसमें से आपको काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस मिलने वाली है। And finally guys, power consumption इसका काफ़ी कम है और थर्मल मेंटेनेंस भी काफ़ी बढ़िया है दोस्तों। आपको आगे वीडियो प्रूफ के साथ बताने वाला हूँ किस तरीके से बेंचमार्क, स्ट्रेस टेस्ट या फिर रेंडरिंग जब करता हूँ तो इसका टेम्परेचर जो है कितना कम रहता है, सभी कुछ आपको आगे वीडियो में बता दूंगा। अब दोस्तों इसकी फिजिकल ओवरव्यू आपको बता देता हूँ, आईओ पोर्ट्स इसमें किस तरीके से आपको मिलते हैं। तो कंप्लीटली दोस्तों इसकी जो बॉडी है ये आपको हार्ड प्लास्टिक और मेटल के कॉम्बिनेशन में मिलती है। मैट फिनिश दी गई है ऑलमोस्ट सभी जगह पर। फ्रंट में आपको यहाँ पर पावर स्विच मिलता है, next to it is the USB three point zero port. उसके साइड में आपको यूएसबी टू का पोर्ट मिलता है। बैक साइड पे दोस्तों सभी आईओ पोर्ट्स दिए गए हैं। Starting from the left side आपको यहाँ पर पावर जैक मिलता है, next to it is the H D M I out port. यहाँ पर दोस्तों आपको दो H D M I out port दिए जाते हैं, एक पास थ्रू है और एक इनपुट पोर्ट है। So total four H D M I ports are given. उसके बाद आपको जो लैन पोर्ट मिलता है R J forty five jack, ये भी दो दिए गए हैं। नेक्स्ट आपको यूएसबी थ्री के और दो पोर्ट्स मिलते हैं। फ्रंट साइड में आपको एक दिया जाता है, बैक दो, तो टोटल तीन पोर्ट्स आपको दिए जाते हैं। सिमिलरली यूएसबी टू के भी आपको टोटल तीन पोर्ट दिए गए हैं।
One in the front and two in the back. Finally audio out और ऑडियो इन का पोर्ट दिया गया है। सो गाइस इसमें आईओ पोर्ट्स आपको काफ़ी सारे मिलते हैं, सभी प्रोफेशनल वर्क आपकी इसमें से इजीली कंडक्ट होने वाले हैं। वेंटिलेशन की बात करें गाइस तो यहाँ पर आप देख सकते हो लेफ्ट और राइट साइड में प्रॉपरली वेंटिलेशन दिया गया है। राइट साइड में आपको कंसेंगटन लॉक भी दिया जाता है, बैक साइड में भी वेंटिलेशन दिया गया है। And finally this is the bottom part, यहाँ पर आपको माउंट दिया जाता है। एंड फाइनली गाइस ये काफ़ी कॉम्पैक्ट और लाइट वेट डिवाइस है, आप इसे इजीली कैरी कर सकते हो। डेली कम्यूट में भी ऑफिस बैग में इसे रखते हो तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली। अभी दोस्तों हम प्रोसीड करेंगे विद the benchmarking test. तो सबसे पहले है पीसी मार्क 10। यहाँ पर दोस्तों मैं फुल टेस्ट रन कर रहा हूँ। It is very comprehensive and CPU intensive test. ये टेस्ट रन करते वक्त मिडवे में दोस्तों आप देख सकते हो इस एलिमेंट का जो थर्मल्स है दे आर वेरी लो, जो कि ऑलमोस्ट नॉर्मल टेम्परेचर होता है किसी भी पीसी का, not even in the stress idle पे। तो इस तरीके का थर्मल मेंटेनेंस है इस डिवाइस का। फाइनल टेस्ट के रिजल्ट्स आप देख सकते हो, it is almost close to 5000, जो कि एक 4K डेस्कटॉप पीसी का होता है। तो दोस्तों कुछ इस तरीके के रिजल्ट आपको इस कंप्यूट एलिमेंट से मिलते हैं, जो कि इतने छोटे कॉम्पैक्ट फॉर्म साइज में आता है। Next proceeding with the cross mark, यहाँ पर भी आप देख सकते हो जो टेस्ट रिजल्ट्स आए हैं they are very decent enough. और फाइनली दोस्तों थ्री डी मार्क का टेस्ट आप देख सकते हो। प्लीज नोट कि इसमें कोई भी डेडिकेटेड ग्राफिक कार्ड नहीं है, स्टिल इसका जो कंप्यूटिंग एलिमेंट है इसमें से आपको ऑलमोस्ट 15,000 का स्कोर मिल रहा है। सो कैजुअल गेमिंग या फिर मीडियम लेवल की गेमिंग इसमें से इजीली होने वाली है। वेब डिजाइनिंग वगैरह में भी आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली। आगे वीडियो प्रूफ भी है उसका, जो आपको कुछ ही देर में बताऊंगा। अब प्रोसीडिंग अहेड गाइस, ये जो बेंचमार्किंग के रिजल्ट्स है किस तरीके से रियल वर्ल्ड में ट्रांसफॉर्म होते हैं, प्रोडक्टिविटी टेस्ट की मदद से आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले है दोस्तों एडोबे प्रीमियर प्रो का टेस्ट। यहाँ पर आप देख सकते हो this is a four K file जो मैं एडिट कर रहा हूँ, काफ़ी हेवी फाइल है। सबसे पहले दोस्तों इसका टाइमलाइन जब प्ले करता हूँ मैं, यहाँ पर कोई भी लैग नहीं हो रहा है, स्मूथली प्ले हो रहा है ये in the four K resolution guys. So ये फर्स्ट साइन है कि ये जो डिवाइस है इस फाइल को हैंडल कर सकता है। आगे दोस्तों इसे एडिट करते हैं, आप देख सकते हो काफ़ी बड़ी फाइल हो चुकी है ये। इसे एक्सपोर्ट हम करते हैं। Here you can see guys कि इनपुट जो है फोर के का है, आउटपुट भी फोर के है। यहाँ पर सारे पैरामीटर्स मैं हाई पे सेट कर रहा हूँ। एक चीज़ यहाँ पर आपको नोट करनी है, एनकोडिंग में आपको हार्डवेयर एनकोडिंग का ऑप्शन आ रहा है, जो तभी ही मिलता है जब आपका हार्डवेयर काफ़ी पावर पैक्ड हो। नॉर्मली आपको ये नहीं मिलता। फाइनल फाइल जो हो रही है दोस्तों it is over two G B और इसे हम अभी रेंडर करते हैं। और दोस्तों आप देख सकते हो इसका जो रेंडरिंग टाइम है it is below ten minutes, जो कि डेस्कटॉप गेमिंग पीसीज के कंपैरिजन में आता है। सो यहाँ पर भी आपको प्रूफ मिल रहा है। प्लस गाइज ये जब करता है इसके थर्मल्स आप देख सकते हो, again they are very low. So thermal maintenance भी काफ़ी बढ़िया है, प्लस आपको परफॉर्मेंस भी एट द सेम टाइम मिलती है।
अब proceeding ahead with the professional software, तो ये है प्रो इंजीनियरिंग, ये एक मॉडलिंग सॉफ्टवेयर है और काफ़ी हैवी सॉफ्टवेयर है। तो इसमें आप देख सकते हो ये जो एक असेंबली मैंने की है, इट इज़ वेरी कॉम्प्लिकेटेड, काफ़ी सारे पार्ट्स इसमें यूज़ हुए हैं and you can see the level of details. काफ़ी स्मूथली सॉफ्टवेयर इस डिवाइस पर रन हो रहा है, कोई भी दिक्कत नहीं आ रही। सो गाइस, प्रोफेशनल सॉफ्टवेयर अगर आपको यूज़ करने हैं वेब डिज़ाइनिंग, मॉडलिंग, इंजीनियरिंग या फिर एडिटिंग के, इस डिवाइस से सभी कुछ पॉसिबल होने वाला है। And at the end guys, अगर आपको नॉर्मल ऑफिस सॉफ्टवेयर यूज़ करने हैं, एम एस ऑफिस वगैरह, तो आप तो वो इजीली कर ही सकते हो। कुछ इस तरीके से परफॉर्मेंस आपको देता है। अभी दोस्तों हम स्विच करेंगे with the web browsing test. तो यहाँ पर दोस्तों इसकी जो स्ट्रीमिंग क्वालिटी या फिर स्ट्रीमिंग कैपेसिटी है वो हम देखेंगे। यूट्यूब पे दोस्तों 1080p और 4K videos में आपको इस पे प्ले करके दिखाने वाला हूँ। Will see how it performs. सबसे पहले ये है 1080p वीडियो, यहाँ पर आप देख सकते हो कोई भी दिक्कत नहीं हो रही है, लैग फ्री एक्सपीरियंस है। यस, यहाँ पर आपको नोट करना है आपका इंटरनेट स्पीड भी मैटर करता है, बट अगर आपका इंटरनेट स्पीड भी हो, हार्डवेयर कैपेबल नहीं होगा तो ये वीडियो जो है इजीली या फिर स्मूथली प्ले नहीं होगा। So both the factors are necessary. अभी हम इस पे 4K वीडियो टेस्ट करेंगे। सो आप देख सकते हो the file is running on the 4K format और ये स्मूथली रन हो रहा है इस डिवाइस की मदद से। सो गाइज 4K वीडियोस तक आप इसमें इजीली प्ले कर सकते हो, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाला। इंटरनेट ब्राउजिंग का या फिर स्ट्रीमिंग का एक्सपीरियंस आपको काफ़ी बढ़िया मिलने वाला है। फाइनल दोस्तों हम करेंगे इस पर Gaming Test. तो उसके लिए मैं जी टी ए 5 यूज़ कर रहा हूँ, जो कि मोस्ट कॉमनली प्लेड गेम है इंडिया में, और मैं कहूँगा कि ये मीडियम लेवल तक आता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये इसे इजीली रन कर रहा है, कहीं पर भी लैग नहीं हो रहा है। Throughout the experience, throughout the gaming smoothly run हो रहा है। कॉम्बैट में इन्वॉल्व होता हो, फायरिंग करते हैं तो भी ये इजीली रन होता है, कहीं पर भी स्टटरिंग नहीं है। सो, दोस्तों कुछ इस तरीके से नॉर्मल से मीडियम लेवल तक के गेम आप इस डिवाइस में रन कर सकते हो, आपको ऑलराउंड परफॉर्मेंस इसमें से मिलने वाला है। सो गाइस कुछ इस तरीके से परफॉर्मेंस आपको इस डिवाइस में से मिलता है। काफ़ी कॉम्पैक्ट है डिवाइस और पावर पैक परफॉर्मेंस आपको मिलता है। मैं कहूँगा ऑल राउंड आपको परफॉर्मेंस मिलने वाला है। प्रोफेशनल वर्क के लिए अगर आप लेते हो, बिजनेस एक्टिविटीज़ के लिए, सारे नीड्स आपके इसमें से फुलफिल होने वाले हैं। साथ ही में कैजुअल गेमिंग और वेब स्ट्रीमिंग भी आप इसमें से कर सकते हो। सो, आज के वीडियो में दोस्तों इतना ही। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। If yes then please like this video और इसे शेयर करें ताकि ये इन्फॉर्मेशन और भी यूजर्स तक पहुंच सके। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप नीचे कमेंट कर सकते हो। Thank you very much for watching this video.